Hello everyone, welcome to my channel Toppers Biology. और Toppers Biology की हमारी जो आरंभ सीरीज है, आरंभ NEET 2022 सीरीज, उसमें भी आप सबका स्वागत है। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारी चैनल में। बच्चों, जैसे आप जानते हो जानते हो कि हमारी जो Toppers Biology की जो हमारी आरंभ सीरीज है, इसमें हम क्या पढ़ते हैं, तो यहाँ पे हम स्टैंडर्ड इलेवेंथ और स्टैंडर्ड ट्वेल्थ बायोलॉजी NEET 2022 की प्रिपरेशन करते हैं। और इसके अकॉर्डिंग हमारा स्टैंडर्ड इलेवेंथ का जो फर्स्ट चैप्टर है लिविंग द लिविंग वर्ल्ड, वो हमारा कंप्लीट हो गया है। आज से हम स्टैंडर्ड इलेवेंथ का second chapter biological classification start करने जा रहे हैं। So today we are going to start standard eleventh second chapter biological classification. तो आज होगा हमारा standard eleventh second chapter biological classification day one. यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है biological classification day one. Okay, अब देखो बच्चों, अगर किसी बच्चों का कोई भी लेक्चर मिस हुआ है, जैसे स्टैंडर्ड इलेवेंथ का अगर आपका कोई लेक्चर मिस हो गया है आरंभ सीरीज में, स्टैंडर्ड ट्वेल्थ का अगर आपका कोई लेक्चर मिस हुआ है आरंभ सीरीज में, तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, आप उस लिंक के थ्रू उस वीडियो लेक्चर को आप देख सकते हो। ओके, मैंने अलग से प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है, तो आप प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हो। मेरी चैनल पे जाके, Toppers Biology की चैनल पे जाके आप देख सकते हो। तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे standard eleventh second chapter biological classification day one. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आज का जो वीडियो लेक्चर है, मींस के आज का जो हमारा सेशन है, वो आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, उसकी हम बात करते हैं, बराबर। तो सबसे पहले मतलब biological classification में डे वन में, मतलब आज के सेशन में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, उसकी एक छोटी सी झलक देख लेते हैं। मतलब कि आज हम क्या पढ़ेंगे वो हम देख लेते हैं। मतलब आज के हमारे पिटारा के अंदर क्या है वो हम देखते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे, सबसे पहले हम पढ़ेंगे व्हाट इज biological classification, मतलब डेफिनेशन हम देखेंगे, सिंपल डेफिनेशन देखेंगे जो आपकी स्कूल की एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको ये तो मालूम होना चाहिए कि biological classification एक्चुअली है क्या, वो हम पढ़ेंगे। सेकेंड जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा आपका नीड फॉर biological classification. आप बोलोगे सर चलो ये तो हो गया कि भाई व्हाट इज biological classification, हम लिविंग ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं, बट इसकी जरूरत क्या है, क्यों हम लिविंग ऑर्गेनिज्म को अलग अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं, वो आज हम देखेंगे। दूसरा जो हम देखेंगे वो है एडवांटेजेस ऑफ biological classification, कि हमने लिविंग ऑर्गेनिज्म को अलग अलग ग्रुप में तो क्लासिफाई कर दिया, बट इसका एडवांटेजेस क्या है, हमको क्या बेनिफिट होता है, इतनी सारी एक्सरसाइज करके, इतनी सारी भेजा पट्टी करके हमको एक्चुअली क्या मिलेगा, मतलब एडवांटेजेस क्या है, क्या जरूरत है यार ये सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करना। तो उसके बारे में हम देखेंगे कि क्यों जरूरत है लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करना। और लास्ट जो हम पढ़ेंगे, लास्ट बट not least, वो होगा आपका ऑब्जेक्टिव ऑफ biological classification. हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव मतलब हम क्या बोलते हैं, हमारा हेतु क्या है कि भाई हम कोई भी काम करते हैं ना तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, हमको मिलेगा क्या उससे, उसके बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे व्हाट इज biological classification, उसके बारे में हम देखते हैं। सो आप इसका सो सबसे पहले हम देखते हैं डेफिनेशन कि what is biological classification. Biological classification क्या है, या तो इसकी डेफिनेशन। ये जो क्वेश्चन है ये आपकी स्कूल की एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि what is biological classification, biological classification क्या है। तो जैसे सबसे पहले हम हिंदी में देखते हैं कि biological classification एक्चुअली है क्या। तो biological classification मतलब क्या है कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हमारे आजू बाजू जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बराबर, जैसे बैक्टीरिया है, प्रोटिस्टा है, फंजी है, प्लांट है, एनिमल है, तो ये जो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम एक पर्टिकुलर साइंटिफिक ऑर्डर में अरेंज करते हैं, साइंटिफिक ऑर्डर में अरेंज करते हैं in a hierarchical series of group. मतलब एक हमारा ग्रुप है, हियरिकल ग्रुप बनाया हुआ है हमने, तो वहां पे ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हमारे आजू बाजू जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म आपको दिखते हैं, जो भी बहुत सारे ऐसे तो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हम, हम देखते हैं उनको हम साइंटिफिकली ऑर्डर करते हैं। अब ऑर्डर करने के लिए हम क्या क्राइटेरिया क्या लेते हैं, मतलब कि बेसिक क्या लेते हैं, कौन से बेस पे हम इनको क्लासिफाई करते हैं, मतलब कि अलग-अलग ग्रुप में हम इनको रखते हैं। तो इनके बीच में जो रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप उसके अकॉर्डिंग हम इनको क्लासिफाई करते हैं। अब आप बोलोगे रिलेशनशिप मतलब क्या, तो हम जैसे देखो तो जो ऑर्गेनिज्म है तो उनके बीच में जो रिलेशनशिप है उनके अकॉर्डिंग हम ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करते हैं। ये तो आपके दिमाग में हो गया, मालूम पड़ गया। नाउ रिलेशनशिप मतलब कौन से रिलेशनशिप लेंगे, मतलब यहाँ पे ऐसा तो थोड़ी लेंगे कि भाई ये इसका भाई है, ये इसका बहन है, बरोबर, ये मेरी वाइफ है, मैं इसका हस्बैंड हूँ, ऐसा हम रिलेशनशिप यहाँ पे नहीं लेते। सिंपली यहाँ पे हम इनके बीच में मॉर्फोलॉजिकल रिलेशनशिप क्या है, तो on the basis of relationship, morphological relationship, तो इनको हम अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं।
इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप हम लेते हैं कि भाई ये लोग मतलब कि इनके एंसेस्टर कौन है, कॉमन एंसेस्टर कौन है, तो इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप हम लेते हैं यहाँ पे। दूसरे भी क्राइटेरिया हम लेते हैं, दूसरे भी क्राइटेरिया लेते हैं, जैसे कि एनाटॉमिकल हम लेते हैं, फिलोजेनेटिक कैरेक्टर हम लेते हैं। तो इसको एक्चुअली हम बोलते हैं biological classification. तो अगर इसकी डेफिनेशन देखी जाए कि what is biological classification, definition के what is biological classification, आप बोलोगे ना कि सर डेफिनेशन क्या है, साइंटिफिक डेफिनेशन। अगर स्कूल की क्वेश्चन, स्कूल के की एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन पूछा गया तो मैं आंसर क्या लिखूंगा या लिखूंगी। तो फर्स्ट आपको क्या लिखना है कि what is biological classification. तो biological classification, biological classification is a scientific ordering of an organism. यहां पे हम ऑर्गेनिज्म को साइंटिफिकली ऑर्डर में रखते। So biological classification is a scientific, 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 uh, ordering, scientific ordering, किसका ordering? Scientific ordering of an organism, organism, scientific organ, scientific ordering of an organism. Scientific ordering मतलब क्या होगा, जैसे कि ऑर्गेनिज्म को हमने अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई किया है। जैसे एग्जांपल हम लेते हैं बैक्टीरिया, प्रोटिस्टा, देन आप देखो फंजाई हो गया आपका, fungi, plant and animal, plant and animals, बराबर। तो biological classification is a scientific ordering of an organism in a hierarchical, hierarchical series of an organism, series, sorry, series of a group on the basis of, on the basis of their relationship, their relay, relationship, their relationship, their relay, relationship. बराबर। अब रिलेशनशिप मतलब कैसा, तो वो तो मैंने आपको बता दिया कि उनके बीच में मॉर्फोलॉजिकली क्या रिलेशन है, उनके बीच में इवोल्यूशनरी क्या रिलेशन है, उनके बीच में एनाटॉमिकली क्या रिलेशन है। तो इसके अकॉर्डिंग जो ऑर्गेनिज्म है, हमारे जो आजू-बाजू जो ऑर्गेनिज्म है, इनको हम अलग-अलग साइंटिफिक ऑर्डर में रखते हैं, मतलब कि अलग-अलग ऑर्डर में रखते हैं, हियरिकल सीरीज ऑफ ग्रुप में रखते हैं। जैसे कि, अ, कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको हमने बैक्टीरिया में रख दिया, बराबर, कुछ ऑर्गेनिज्म है उनको हमने प्रोटिस्टा ग्रुप में रखा, कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म को हमने फंजाई में रखा, किसी को हमने प्लांट में रखा, किसी को हमने एनिमल में रखा। So this is the perfect definition of biological classification. बराबर, एक बार वापस हम रिपीट कर लेते हैं कि what is biological classification, biological classification क्या है। So biological classification is a scientific is a scientific ordering of an organism like bacteria, protista, fungi, plant and animal in a hierarchical series of a group on the basis of their relationship. On the basis of their relationship. कौन से relationship? So morphological उनका relation क्या है वो आप लिख सकते हो कि on the basis of their relationship. तो जैसे ब्रैकेट में आप लिख सकते हो मॉर्फोलॉजिकल रिलेशन क्या है, मॉर्फोलॉजिकल रिलेशनशिप, बराबर। इवोल्यूशनरी क्या रिलेशन है, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, इसके बेस पे हम ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं। तो ये जो ऑर्गेनिज्म को साइंटिफिक ऑर्डर में रखना, एक ऑर्डर में अरेंज करना, this is called biological classification. अब सेकेंड क्वेश्चन हम देखते हैं, जैसे हमने देखा कि आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे क्या, आज के लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, तो जैसे हमने फर्स्ट देखा कि what is biological classification, वो हम पढ़ेंगे। सेकेंड हमने देखा नीड फॉर biological classification, के ये जो हम ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं, जैसे कुछ ऑर्गेनिज्म है उनको हमने प्रोटिस्टा में रखा, कुछ ऑर्गेनिज्म है उनको हमने बैक्टीरिया में रखा, किसी को हमने प्लांट में डाल दिया, किसी को एनिमल में डाला हमने। तो ऐसा हमने क्यों किया, कुछ क्राइटेरिया लिया ना, ऐसा हमने क्यों किया, तो कुछ क्राइटेरिया लिया। अब क्वेश्चन हमारे दिमाग में ये आता है कि क्या जरूरत हो गई इतना सारा वर्क करने के लिए, इतना सारा भेजा पच्ची करने की क्या जरूरत है, क्यों हम ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करते हैं, जरूरत क्या है। तो सिंपल जो अभी हम देखेंगे वो है need of need for biological classification. ये भी आपको पूछा जा, जाता है कि why we do, uh, why we do classify organism, हम ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई uh, क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन आपकी बोर्ड की सॉरी स्कूल के एग्जाम में पूछा जा सकता है, बराबर, कि हम ऑर्गेनिज्म को क्यों क्लासिफाई करते हैं। तो अब जैसे देखो कि जब आप घर के घर से बाहर निकलते हो, तो जब घर से बाहर निकलते हो तो आप अपने सराउंडिंग में देखते हो तो there are numbers of living organism, there are numbers of living organism. जैसे आप देखते हो तो आप घर से बाहर निकले तो प्लांट को अपने देखा, अलग-अलग तरह के प्लांट है, बराबर, नीम का प्लांट है आप देखो, आसोपालो हो गया, बराबर, मैंगो का ट्री है, बहुत सारे प्लांट है, छोटे-छोटे हर्ब्स है, बराबर, डॉग आपको मिल गया, काउ मिला, बफेलो मिला, लिजार्ड आपने देख ली। तो आप देखो मतलब हमारे आजू-बाजू बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म है, अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म है।
किसी का बॉडी अलग है, बॉडी स्ट्रक्चर अलग है, किसी का फॉर्म अलग है, किसी की मतलब कि जो डाइजेस्टिव स्टाइल है वो अलग है, कोई ऑटोट्रॉपिक है, कोई हिटेरोट्रॉपिक है। तो इतने सारे ऑर्गेनिज्म है। ऐसा अप्रोक्सीमेटली ऐसा माना जाता है कि आज की तारीख में, अगर आज की तारीख में हम देखो, देखेंगे तो there are more than 1.5 millions animals. आज की तारीख में अगर बच्चों देखो तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की तारीख में अगर हम देखते हैं तो 1.5 मिलियंस, बराबर 1.5 मिलियंस एनिमल को आज तक हमने क्लासिफाई किया हुआ है, आइडेंटिफाई किया हुआ है, उनको नेमिंग दिया हुआ है। 1.5 मिलियंस एनिमल्स, 1.5 अगेंस्ट में रिपीट करता हूं कि आज की तारीख में अब तक, अब तक हमने अप्रोक्सीमेटली 1.5 मिलियंस एनिमल को आइडेंटिफाई किया हुआ है। दूसरा, इनको ऑर्गेनाइज किया हुआ है, क्लासिफाई किया हुआ है, इनको नेमिंग दिया हुआ है। और अब देखो अप्रोक्सीमेटली मोर देन 0.5 मिलियंस प्लांट, अगर देखा जाए तो अप्रोक्सीमेटली 0.5 मिलियंस प्लांट को हमने आज तक क्लासिफाई किया है, जिनको हमने आइडेंटिफाई किया है। अब इतने सारे एनिमल है आपके आजू बाजू। अब जैसे मैं अगर आपको बोलता हूं कि समझो कि आप एक लाइब्रेरी में गए, बराबर। अब ये लाइब्रेरी में बहुत सारी बुक्स पड़ी हुई है, मैनेजमेंट की बुक्स भी पड़ी हुई है। एक तरफ आप देखोगे तो बायोलॉजी की बुक्स, मतलब कि साइंस की बुक्स पड़ी हुई है, साइंस की बुक्स में सब कुछ आ गया, केमिस्ट्री आ गया। मतलब यहाँ पे समझो कि यहाँ पे आप एक बुक स्टॉल में गए, बराबर, यहाँ पे आप, आपको एक पर्टिकुलर बुक चाहिए, आप उस बुक स्टॉल के बुक, जो बुक स्टॉल का जो ओनर है उसके पास गए, आपने जाके बोला कि भाई मुझे बायोलॉजी की बुक्स दो, एनसीईआरटी बायोलॉजी की बुक्स दो इलेवंथ की। उन्होंने बोला कि भाई बेटा अंदर जाके ढूंढ ले। अब आप अंदर गए ना, आप सरप्राइज हो गए, यार ये क्या है, पूरा जो कमरा है ना वो पूरा कमरा आपका बुक से भरा हुआ है, पूरा कमरा। अंदर मैनेजमेंट की बुक्स भी भरी हुई है, अंदर स्टोरी की बुक्स भी है, साइंस की बुक्स भी है, केमिस्ट्री की बुक्स भी है, बराबर, फिजिक्स की बुक्स भी अंदर डाली हुई है, एनसीईआरटी है, अलग अलग रेफरेंस बुक है, एमटीजी की बुक्स है, अलग अलग बहुत सारी बुक्स पड़ी हुई है, स्टोरी की बुक्स है, सस्पेंस थ्रिलर सारी बुक्स पड़ी हुई है। अब उस ओनर ने तो आपको बोल दिया बेटा जा अंदर और बुक्स को ढूंढ ले। अब आप सरप्राइज हो जाओगे, आपका सर चकरा जाएगा, शायद आप उस शॉपकीपर को गाली दे दोगे, यार क्या है, बराबर। अब ये सारे बुक्स में से आप नहीं ढूंढ सकते, क्यों? क्योंकि इतने सारे बुक्स में से आपको जो बुक्स चाहिए एनसीईआरटी बायोलॉजी के आप नहीं ले सकते हो, नहीं ढूंढ सकते हो। बट अगर समझो कि आप पा, पास वाली दुकान में गए, वहां पे इन्होंने जो बुक्स है ना, बुक्स को अच्छी तरह से अरेंज किया हुआ है कि जैसे आप बुक्स में गए, एक बढ़िया सा कमरा है, शॉप है, वहां पे आप गए तो एक तरफ उन्होंने कॉमर्स की बुक्स रखी हुई है, एक तरफ उन्होंने साइंस की बुक्स रखी हुई है, इस तरफ आप देखोगे तो स्टोरी की बुक्स है, बरोबर, इस तरफ आप देखोगे तो फिक्शन की बुक्स रखी हुई है, इस तरफ आप देखोगे तो न्यूज़पेपर रखे हुए हैं। अब आपको कौन सी बुक्स चाहिए? आपको बायोलॉजी की बुक्स चाहिए जो साइंस में। अब आप जहाँ पे साइंस की बुक्स है वहां पे आप गए तो वहां पे भी उन्होंने अच्छी तरह से अरेंज किया हुआ है कि भाई साइंस की बुक्स है तो ये मैथ्स की है, यहाँ पे केमिस्ट्री की बुक्स रखी हुई है, यहाँ पे फिजिक्स की रखी हुई है और यहाँ पे आपकी बायोलॉजी की बुक्स रखी हुई है। अब इसमें भी स्कूल की और कॉलेज की अलग की हुई है कि भाई यहाँ पे आपको स्कूल की बुक्स मिलेगी, यहाँ पे आपको कॉलेज की बुक्स मिलेगी। आपको कौन सी बुक्स चाहिए? हमको बायोलॉजी इलेवेंथ बायोलॉजी एनसीईआरटी चाहिए। हम सीधा वहां पे गए और हमने हमको जो बुक्स चाहिए उसको हमने पिक किया और लेके गए और बिलिंग बना दिया, पैसा दिया। तो सिंपल हो गया ना हमारा काम। क्यों सिंपल हो गया काम? क्योंकि यहाँ पे ये जो बुक्स ओनर है इसने जो बुक्स है उसको अच्छी तरह से अरेंज किया हुआ है। बस वैसा ही होता है कि अगर समझो कि आपको कोई पर्टिकुलर ऑर्गन, ऑर्गेनिज्म की जरूरत है, बराबर, तो अगर हमने ये लिविंग ऑर्गेनिज्म को प्रॉपरली क्लासिफाई किया होगा ना तो हमारी जो स्टडी है वो इजी हो जाएगी। स्टडी है वो इजी हो जाएगी। आपको जो पर्टिकुलर कैरेक्टर चाहिए उस ग्रुप में जाते हो, आपके कैरेक्टर जिस ग्रुप के साथ मैच होते हो, जैसे कि आपको ऐसा ऑर्गेनिज्म चाहिए जो ऑटोट्रॉफिक हो, जिसके बॉडी के अंदर क्लोरोफिल हो, जिसके बॉडी में वेस्कुलर टिश्यू हो, जाइलम हो, फ्लोएम हो, तो सीधा आप प्लांट के पास जाओगे, क्योंकि आप देखोगे कि भाई ये कौन से कैरेक्टर है, तो कौन से ग्रुप में मैं जाऊंगा, प्लांट में जाऊंगा, एनिमल में जाऊंगा या किस में जाऊंगा। तो ऑब्वियसली आप देखोगे कि भाई ये ऑटोट्रॉफिक है तो एनिमल्स में तो हम नहीं जाएंगे क्योंकि एनिमल्स तो हिटेरोट्रॉफिक होते हैं, बराबर। अब दूसरा क्या है कि इनके अंदर क्लोरोफिल है, सेल वॉल है, कंडक्टिव टिश्यू है, ये मूव नहीं करते, नॉन मोटाइल है, तो आप सीधा प्लांट में जाते हो, बराबर। तो ये होता है नीड, बराबर। के एक्चुअली क्या हमने देखा कि भाई there are more than 1.5 millions animals are identified, classify and naming, and more than 0.5 millions animals are identified, classify and naming. But study of each and every living organism, each and every living organism, study of each and every living organism is not possible, even because we are not computer. हम थोड़ी ना कंप्यूटर है कि भाई हमारे दिमाग में कोई चिप डाली हुई है और हमको याद रह गया, नहीं। कंप्यूटर में भी शायद ये मतलब कंप्यूटर कर सकता है बट हम नहीं कर सकते। क्योंकि कोई भी साइंटिस्ट होगा, कोई भी बायोलॉजिस्ट होगा, उसको हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के नाम याद होंगे, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इतने सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को आप याद नहीं रख सकते। सिर्फ आप देखो, so there are point one point five million animals है। अभी तो बहुत सारे ऐसे एनिमल्स है जिनको हमने आइडेंटिफाई नहीं किया है, जिनको हमने नेमिंग नहीं दिया है, क्लासीफाई नहीं किया है।
तो study of each and every living organism is not possible. So therefore we classify organism into different, मतलब कि into different different group जिनके कैरेक्टर सेम है। हमने क्या किया कि ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनको हमने अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई कर दिया, तो जिससे क्या हो जाएगा, हमारी जो स्टडी है ना वो इजी हो जाएगी। तो अगर आपको पूछा जाए कि भाई क्लासिफाई करने से हमको क्या मिलता है, तो मतलब कि study of living organism becomes very easy due to biological classification. बराबर, हमने कैरेक्टर के अकॉर्डिंग इनको अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई कर दिया, जिनमें सिमिलरिटी है उनको एक ही ग्रुप में रखा। जैसे आप देखो तो हमने ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, उन, उन सबको हमने प्लांट के अंदर रखा, क्योंकि सब लोग अपना खाना खुद बनाते हैं, मतलब कि they all are autotrophic organism, बराबर। Their cells contain, uh, chlorophyll, they perform photosynthesis, so therefore, uh, मतलब फोटोसिंथेसिस करते हैं, इसके लिए we put them into same group plant. Animal की आप बात करो तो मतलब कि दे ऑल आर हिटेरोट्रोफिक, ये सारे हिटेरोट्रोफिक है, therefore we put them into animals group, हमने एनिमल्स ग्रुप में रखा हुआ है। सो, ये हमारा हो जाता है नीड फॉर biological classification, कि जरूरत क्या है biological classification करने की, तो ये हमारी नीड हो गया, बराबर। तो यहाँ पे हमने देखा definition, what is biological classification, तो आप इस डेफिनेशन को लिख सकते हो या तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ओके। तो please write down it properly because it is very very important, so please write down it. Now we see the advantages of biological classification. जैसे बच्चों मैंने आपको बताया कि हमने जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनको हमने अलग-अलग ग्रुप में क्लासिफाई किया है। जैसे हमने देखा कुछ ऑर्गेनिज्म को हमने बैक्टीरिया में रखा हुआ है, कुछ ऑर्गेनिज्म को हमने प्रोटिस्टा में रखा हुआ है, किसी को हमने फंजाई में रखा हुआ है, किसी को हमने प्लांट में रखा हुआ है, किसी को हमने एनिमल्स में रखा हुआ है, जिसको हम बोलते हैं biological classification. अब इसके एडवांटेजेस क्या है? सो दिस, ये जो एडवांटेजेस जो हम देखने जा रहे हैं they are very important for your school exam. आपकी स्कूल के एग्जाम के लिए, इवन बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे फर्स्ट जो हमारा एडवांटेजेस होगा कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को हमने क्लासिफाई किया है, जिसको हम बोलते हैं biological classification, तो इससे हमको फायदा क्या होता है, बेनिफिट क्या होता है, एडवांटेजेस क्या होता है, उसके बारे में हम देखते हैं। तो जैसे फर्स्ट हमारा जो एडवांटेजेस है वो है कि it makes their study convenient. जैसे मैंने आपको बताया कि biological classification की वजह से कि ऑर्गेनिज्म के बारे में जो हम स्टडी करते हैं वो बहुत ही कन्वीनियंट हो जाती है, इजी हो जाती है। आप इजीली हर एक ऑर्गेनिज्म के बारे में स्टडी कर सकते हो। तो it makes the study of organism easy.
क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि there are approximately more than 1.5 millions animals. So हर एक एनिमल के बारे में स्टडी करना ये पॉसिबल नहीं है, किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। ऐसा नहीं है कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, आपके लिए नहीं है, किसी के लिए ये पॉसिबल नहीं है। तो biological classification की वजह से जो स्टडी होती है ऑर्गेनिज्म के बारे में वो इजी हो जाती है। सेकेंड जो हमारा पॉइंट है, सेकेंड पॉइंट के it facilitate identification of organism. के biological classification की वजह से क्या होता है कि जो ऑर्गेनिज्म की जो आइडेंटिफिकेशन है उसको हम इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल आप देखो तो हमारे पास पांच तरह के किंगडम है कि जैसे हमने देखा बैक्टीरिया हो गया, मोनेरा, प्रोटिस्टा हो गया, फंजाई हो गया, प्लांट हो गया, एनिमल हो गए, बराबर। तो लाइक जैसे कि अगर आप प्लांट की बात करो तो आपको मालूम है कि एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को हमने प्लांट में रखा हुआ है, तो हमको मालूम पड़ जाएगा कि वो जो ऑर्गेनिज्म है जिसको हमने प्लांट में रखा हुआ है, जैसे मैंगो, तो मैंगो का जो हमारा ट्री है उसको हमने प्लांट में रखा हुआ है, तो आप मैंगो के बारे में इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि भाई ये प्लांट है तो ऑब्वियसली मतलब कि ये फोटोसिंथेसिस करता होगा, इसकी सेल के अंदर सेल वॉल होगा, बराबर, इसके अंदर कंडक्टिव टिश्यू होंगे, जाइलेम होंगे, फ्लोएम होंगे। ये फ्लावरिंग प्लांट है, इसके लिए हम लोग इसको एंजियोस्पर्म में रखा हुआ है, तो जो फ्लावरिंग प्लांट है, तो आप इजीली किसी भी ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई कर सकते हो। थर्ड जो हमारा पॉइंट होगा, थर्ड वो ये है कि it reveals relationship among various group of organism. एक तो क्या होता है कि जो biological classification की वजह से जिनके कैरेक्टर सेम होते हैं we put them into same group, बराबर, और जिनके कैरेक्टर अलग-अलग होते हैं उनको हमने अलग-अलग ग्रुप में रखा हुआ है। जैसे एग्जांपल आप देखो तो जो एनिमल्स है, तो एनिमल्स में भी हमने बहुत सारा क्लासिफिकेशन किया हुआ है, बराबर, कि एनिमल्स के अंदर हमारा एक ग्रुप आता है वर्टिब्रेट, बराबर, वर्टिब्रेट। अब वर्टिब्रेट में भी हमने सबको अलग-अलग रखा हुआ है, जैसे स्पाइसीज हो गया, रेप्टाइल्स हो गया, एम्फीबियंस हो गए, मेमल्स हो गए और एव्स हो गए। तो आप देखो तो मतलब कि इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है वो भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। जैसे एग्जांपल अगर हम देखो एव्स की बात करते हैं और मेमल्स की बात करते हैं, दोनों है तो एनिमल, क्योंकि both are included in the animal kingdom, दोनों एनिमल किंगडम में आते हैं, बट इनके बीच में रिलेशनशिप क्या है, मींस के what are the relationship between them, बराबर, कि ये इनके बीच में कॉमन कैरेक्टर क्या है। तो जैसे, जैसे आप देखो एव्स और मेमल्स, तो दोनों वार्म ब्लडेड एनिमल्स है। दोनों कैसे एनिमल्स है? वार्म ब्लडेड एनिमल्स है, बिकॉज ये अपने बॉडी के टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं। So they are poikilothermic animals, warm blooded animals, so they keep their body temperature मेंटेन, मतलब कांस्टेंट रहता है इनका बॉडी टेम्परेचर। सो ये फोर चेंबर हार्ट वाले ऑर्गेनिज्म है। तो रिलेशनशिप क्या है? हाँ, हमने उनको रखा तो अलग-अलग ग्रुप में, जैसे एव्स मतलब बर्ड्स, बराबर, और मेमल्स मतलब जैसे ह्यूमन आ गया, काव आ गया, बफेलो आ गया, टाइगर आ गया, लायन आ गया, एलिफेंट आ गया, ये सारे मेमल्स हैं। बट दोनों में कॉमन रिलेशनशिप क्या है? क्या कॉमन रिलेशनशिप है? तो कॉमन रिलेशनशिप ये है कि both animals, both animals possess four chamber heart, दो अपर एट्रियम है और दो लोअर वेंट्रिकल्स है, मतलब four chamber heart. So these are the relationship. So biological classification से ये रिलेशनशिप को हम रिवील्स कर सकते हैं। फोर्थ जो हमारा कैरेक्टर होगा वो ये होगा कि it gives information about plant and animals which do not occur in one's own locality. One's own locality. जैसे कि समझो एग्जांपल आप लेते हो कि आप एक ऐसी जगह पे रहते हो जहां पे एक पर्टिकुलर प्लांट या एनिमल नहीं है। जैसे एग्जांपल ले लो कि आपके आजू बाजू कोई भी हॉर्स नहीं है या तो एलिफेंट नहीं है, बट फिर भी आप उस हॉर्स या उस एनिमल को आप पहचान सकते हो। ये किसकी वजह से होता है? biological classification की वजह से होता है। कि जैसे biological classification की वजह से आपको कुछ ऐसे प्लांट के बारे में भी मालूम पड़ता है जो आपकी विसिनिटी, मतलब जहां पे आप रहते हो वहां पे नहीं हो रहा है ये प्लांट ग्रो, फिर भी आपको उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है। So this is possible due to the biological classification. Okay, जो लास्ट पॉइंट है biological classification एडवांटेजेस का, जो हमारा लास्ट पॉइंट है वो है कि it reveals evolutionary trends by showing gradually increasing complexity of the structure. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, it is a very important point for your school exam, बराबर। And to understand the biological classification, so it is very very important points, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि ये क्या समझाता है कि it reveals evolutionary. What is evolutionary? मतलब कि हम कहां से इवोल्व हुए हैं, हम कहां से इवोल्व हुए, जैसे होमो सेपियंस, सो हमारा जो साइंटिफिक नाम है वो है होमो सेपियंस। तो evolutionary trends by showing gradually increasing complexity of the structure. जैसे एग्जांपल आप देखो तो जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, so they have two chamber heart. जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं इनमें दो चेंबर हार्ट होते हैं। फिर जो आपके एम्फीबियंस होते हैं इनमें three and half chamber heart होते हैं, three sorry three chamber heart होते हैं, बराबर। देन अब देखो मेमल से और जो एव से इनमें फोर चेंबर हार्ट है। तो आप जैसे देखो कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज हो रही है, बराबर। टू चेंबर से थ्री चेंबर हो रहा है, थ्री चेंबर से थ्री एंड हाफ चेंबर हो रहा है, थ्री एंड हाफ चेंबर से फोर चेंबर हो रहा है। तो ये जो मतलब इवोल्यूशनरी जो हो रहा है, जैसे आप एग्जांपल देखो तो जो एम्फीबियंस है उनके अंदर थ्री चेंबर हार्ट है और जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर टू चेंबर हार्ट है। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि जो एम्फीबियंस है, बरोबर, so they may be evolve from the aquatic organism, कि ये लोग एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में से ही आए होंगे, क्योंकि टू चेंबर होंगे तो जाके तीन चेंबर हुए होंगे ना।
तो इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी हम इससे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन किसमें से इवोल्व हुआ है, कौन किसमें से इवोल्व हुआ है। So these are very important points. आप इसको लिखना है तो आप लिख सकते हो, अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। Now we see the objective, means के अब हम देखते हैं कि biological classification करने के पीछे हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, कि व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव। जो आपका फर्स्ट ऑब्जेक्टिव होगा वो है कि to recognise and precisely describe the basic unit of classification. के यहाँ पे क्या होता है कि जो क्लासिफिकेशन का जो हमारा बेसिक यूनिट होता है वो होता है स्पेसीज। स्पेसीज जैसे एग्जांपल आप ले लो स्पेसीज, तो जैसे हम होमोसेपियंस है तो हमारी स्पेसीज क्या है, सेपियंस। तो हमने कैसे डिस्क्राइब किया, मतलब कैसे हमने क्लासिफाई किया कि भाई हम इस पर्टिकुलर स्पेसीज से बिलोंग्स करते हैं, बराबर। तो to recognise and precisely describe the basic unit, तो किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो बेसिक यूनिट होता है वो स्पेसीज, मतलब हम सारे जितने भी ह्यूमन है अर्थ पे, जितने भी ह्यूमन है, चाहे उनकी रेसिस अलग-अलग हो, जैसे कि कुछ लोग अमेरिकन होंगे, कुछ एशियन होंगे, कुछ ऑस्ट्रेलियन होंगे, कुछ अफ्रीकन होंगे, बराबर। तो हमारी ह्यूमन रेसिस अलग-अलग है, बराबर, हमारी ह्यूमन रेसिस अलग-अलग है, but we all belongs to same species because we can, मतलब हम लोग, अ, प्रोड्यूस कर सकते हैं, मतलब फर्टाइल, मतलब हम लोग एक दूसरे के साथ, अ, ब्रीडिंग कर सकते हैं और फर्टाइल प्रोजेनी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इनको हम, अ, इसके लिए हम सब लोग सेम स्पेसीज के, तो स्पेसीज को सब मतलब के प्रिसाइसली डिस्क्राइब करने के लिए biological classification बहुत जरूरी है। सेकेंड जो होगा वो होगा आपका to devise an appropriate method of assigning the basic unit into an ascending series of group, ascending series of group. जैसे एग्जांपल आप देखो तो आपका सबसे पहले आता है असेंडिंग ऑर्डर में हम दे-, जैसे देखते हैं तो सबसे नीचे होता है हमारा स्पेसीज, स्पेसीज के बाद होता है हमारा ग्रुप, ग्रुप के बाद होता है हमारा ऑर्डर। तो इस तरह से जो हम धीरे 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 जो ऊपर बढ़ते जाते हैं, तो ये जो असेंडिंग ऑर्डर में हम जो ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करते हैं और ऑर्गेनिज्म को प्लेसिंग करते हैं ऑर्डर में, तो ये किस तरह से हम डिसाइड करते हैं कि भाई स्पेसीज के अंदर कौन से ऑर्गेनिज्म आएँगे, कौन से ऑर्गेनिज्म सेम स्पेसीज के अंदर आएँगे, कौन से ऑर्गेनिज्म उसके ऊपर स्पेसीज के ऊपर जो है आपका हायरार्की वो है आपकी जीन्स। तो कौन से ऑर्गेनिज्म को हम सेम जीन्स में रखेंगे, जैसे हमारा जीन्स है होमो, बराबर। तो कौन से ऑर्गेनिज्म को हम सेम जीन्स में रखेंगे, ये भी आपको biological classification की वजह से इजी हो जाता है। थर्ड और जो लास्ट हमारा पॉइंट है वो ये है to indicate the phylogeny. Phylogeny मतलब इवोल्यूशनर, इवोल्यूशनरी। तो to indicate the phylogeny of organism, हम ऑर्गेनिज्म की फिलोजेनी को भी इंडिकेट कर सकते हैं। मतलब कि हम कौन से ऑर्गेनिज्म में से इवोल्व हुए हैं उसके बारे में भी हम biological classification से इजीली, अ, समझ सकते हैं। तो बच्चों आज हमने देखा standard 11 chapter second biological classification, aarambhbatch का डे 1 लेक्चर है हमारा। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे आगे के टॉपिक के बारे में, बराबर। So thank you very much for watching my channel. अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे जितने भी मेरे आने वाली वीडियो है उन सब की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इवन आप मेरी ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हो, अपोलो सीबीएसई क्लासेस के नाम से, बराबर। आप डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे जाके आप फ्री में घर पे बैठे आप फ्री में ऑनलाइन लेक्चर और ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हो, बराबर। Okay, so thank you very much. अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you.